जय हिंद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे टीजीटी सिलेबस की। आखिर TGTHINDISYLLABUS में क्या पढ़ना होता है और हमारा रणनीति क्या होना चाहिए, उसी पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर आप तैयारी करते हो ना, तो सिलेबस आपके टिप्स पर होना चाहिए। आधी सफलता अगर आपको सिलेबस याद है तो समझ जाओ कि आधी सफलता आपको मिल गई। अगर सिलेबस याद नहीं है तो हम दिमाग लगाते रहते हैं कि आखिर सवाल कहाँ से पूछा जाता है और सवाल ही नहीं बनता है। तो सबसे पहले तो हमें सिलेबस टिप्स पर होना चाहिए, चाहे जो भी पेपर आप दे रहे हैं। जैसे कि टीजीटी दे रहे हैं, हमारे सामने टीजीटी का सिलेबस है, टीजीटी हिंदी का, तो हमें इन सिलेबस में पढ़ना क्या है। देखिएगा इसमें लिखा हुआ है एनसीईआरटी और सीबीएसई के पाठ्यक्रम में प्रदत्त छठी से दसवीं तक के पुस्तकों में अंतर्निहित अवधारणाएं संकलित है। यानी छठी से लेकर सातवीं तक के पुस्तकों की अंतर्निहित अवधारणाएं हैं। हालांकि यह प्रश्न जो है स्नातक स्तर तक से पूछा जाएगा, मतलब ये नहीं है कि सिर्फ छठी से दसवीं तक के सवाल पूछे जाएंगे, बल्कि आपको स्नातक स्तर यानी बीए स्तर तक के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। अब देखो, पहले सेक्शन में टीजीटी अगर दे रहे हैं तो इसमें हिंदी भाषा और व्याकरण है। मतलब कहने का मतलब है कि संपूर्ण व्याकरण पढ़ना होगा, व्याकरण में वर्ण व्यवस्था पढ़ना होगा, वर्तनी और वर्तनी व्यवस्था पढ़ना होगा, संधि पढ़ना होगा, शब्द भंडार और शब्द निर्माण पढ़ना होगा, स्रोत उत्पत्ति और इतिहास के आधार पर पढ़ना होगा, रचना के आधार पर पढ़ना होगा, अर्थ के आधार पर पढ़ना होगा और शब्द निर्माण के आधार पर पढ़ना होगा। अब पद की व्याख्या, शब्द और पद, इनको पढ़ना होगा। जैसे इसमें आपको संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अब मतलब कि संपूर्ण व्याकरण आपके टिप्स पर होना चाहिए। अगर आप टीजीटी देने जा रहे हैं तो पहला तो संपूर्ण व्याकरण आपके टिप्स पर हो, जैसा कि सिलेबस सिलेबस में आप देख रहे हैं। वाक्य के अंग पढ़ना है, मुहावरे पढ़ना है, अनुप्रास, पुनरुक्ति, यमक, उपमा, उत्प्रेक्षक, रूपा, ये सारे अलंकार को आपको पढ़ने हैं। उसके बाद कुछ गद्यांश मिलेंगे, पठित गद्यांश लिखता है। उसके बाद लेखन में आपको प्रार्थना पत्र, आवेदन पत्र, बधाई पत्र, शुभकामना, ये सब पढ़ना है। साथ ही साथ जो है ये सब तो पढ़ना ही है, हिंदी साहित्य का इतिहास भी आपको टिप्स पर होना चाहिए। साथ ही जो पुस्तक सिलेबस में लगा है दोस्तों, वो है बसंत भाग वन।
इनको ध्यान में रखना है, एनसीईआरटी का ले लीजिएगा। बसंत भाग दो और बसंत भाग तीन, ये तीनों पुस्तक आपके पास होनी चाहिए। अब बसंत भाग वन में क्या लगा हुआ है? नादान दोस्त, चाँद से थोड़ी सी गप्पे, अक्षरों का महत्व, झांसी की रानी, ये सब जो बुक आप देख रहे हैं ना, कम से कम ये काम जरूर करना, इन बुकों को लिखा किसने, तब भी आपके पास से दस सवाल बन जाएँगे। अगर हमें ये याद होगा कि ये बुक लिखा किसने है, तब भी पाँच से दस सवाल आपको बन जाएँगे। पूरक पाठ्य पुस्तक में बलराम बाल राम कथा है। अब ये पूरा बालराम कथा में क्या-क्या चीजें हैं वो सब सिलेबस में आपको है। चाहे अवधपुरी में राम हो, जंगल और जनकपुर हो, दो वरदान हो, राम का वनगमन हो, चित्रकूट, ये पूरा जो है बुक के रूप में है, उसे पढ़ना है। साथ ही साथ जो सहायक भारत की खोज पुस्तक है उससे भी आपको ये सब पढ़ना है। अहमदनगर का किला, तलाश, सिंधु घाटी की सभ्यता, युगों का दौर, नई समस्या, अंतिम दौर, ये सब टीजीटी के लिए आपको पकड़ में होना चाहिए। साथ ही साथ अन्य सिलेबसों में क्षितिज भाग वन पढ़ना है और क्षितिज भाग टू पढ़ना है। तो कुल लगभग चार पांच एनसीईआरटी, इसी तरह कृतिका भाग वन और कृतिका भाग टू, ये सबको आपको लगभग चार पांच एनसीईआरटी जो है टीजीटी में पढ़ना है और चार पांच एनसीईआरटी, चार एनसीईआरटी पीजीटी में आपको पढ़ने होंगे। साथ ही साथ हिंदी साहित्य के इतिहास तो आपके टिप्स पर होना ही चाहिए। और कल से मैं साढ़े बारह बजे से बैच भी शुरू कर रहा हूं और खास करके ये पंद्रह दिन का बैच होगा, जो आपका चौदह पंद्रह से पहले आपको दस तारीख तक मेरा टारगेट है कि कम से कम एनसीईआरटी आपको रिवीजन करवा दूं, पीजीटी का, टीजीटी का। और एनसीईआरटी में क्या है उनके मूल मूल भाव को एक बार देख जाओ। यही काम अगले पंद्रह दिन में हम करने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही। जरूर कल का क्लास ले, आप क्लास लेकर देखें और कुछ नहीं करना है। मेरे व्हाट्सएप नंबर जो है वो दिया गया है, वहां से आप मैसेज कीजिए और मैं एक ग्रुप बनाऊंगा और उससे जुड़ जाइए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।